असलाम अलेकुम, मैं ताहिर बात कर रहा हूँ Virtual University Soft VN Campus से वीवर्स जीस तरह के आपको पता है Virtual University के हवाले से मैं वीडियो और शॉर्ट इंट्रो वीडियो बनाता रहता हूँ तो आज की वीडियो में फर्स्ट अनौस्मेंट भी है कि Virtual University के Spring 2023 के Admissions open हो चुके हैं तो इस इसले में आज की वीडियो में मैं कोशे करूँगा कि Admissions जो open हुए है उसमें आपको थोड़ा short intro दे दिया जाए कि Admissions के इनके प्रोग्राम से भी open है थोड़ा eligibility criteria के हवाले से Admissions के लिए आपने apply करना कैसे करना है और अगर आपने apply करना है तो उसके लिए आपको क्या favor आपके लिए favorable होगा कि आप at campus करें at home करें तो आज की वीडियो हम start करते हैं फर्स्ट आप फाल तो जिस तरह के मैंने बताया है कि Virtual University में admission आज से start हो चुके हैं और admission जो है 15 February से लेके at the end जो है यह 7th April तक admissions open रहेंगे और जो spring session है यह Virtual University का spring session होता है इसमें MS के program में admissions नहीं open होते तो काफी सारे viewers जो हैं या students हैं वो MS की query करते हैं उनके लिए कि MS के admission open नहीं है हमारे पास जो admissions open है उसमें BS program है, ADP program है इसके लबाबा diploma program है BA program है, specialization course है इन प्रोग्राम में open है आपको जो है detail program की अपना वीडियो में नजर भी आ रही है तो मैं shortly वैसे बता भी देता हूँ कि हमारे पास ADP program में computer science, web designing and development है इसके लावा networking है इसके लावा हमारे पास ADP arts program है इसके लावा हमारे पास media study से related program है और business administration psychology, mass communication इस तरह के सारे programs है और BS program में same computer science faculty हमारे पास जिसमें CS, IT, software engineering science and technology में हमारे पास mathematics program है इसके लावा हमारे पास BS English accounting finance, business administration और media study public administration इस तरह के सारे program BS में भी हो रहे है और list भी आपको भी हो रही है इसके अलावा BA program 1.5 year जिन student ने 16 year education जिनकी है उनके लिए 1.5 year, 1.5 साल का program और जिनकी 14 year education है उनके लिए 1.5 साल का program इसके अलावाड same जो faculties मैंने बताई है उसमें diploma course हो रहे है जो bachelor के बाद होते हैं हमारे पास और इसी तरह हमारे पास specialization program है जिसमें marketing, management, banking है, finance है, HRM है specialization जो program है वो master degree के बाद होती है और जिस तरह के ADP program और या BS program है वो जहरी सी बात है इंटर के बाद होंगे तो इस तरह ये तो programs के detail होगी अच्छा फर्दर जो बात है कि admissions आपने apply कैसे करना है तो मैं आपको guide करूं कि admissions को apply करने के लिए आपके पास अगर तो आप हावलपूर लोकल यहां पे हैं तो आप हमारा campus विजट कर सकते हैं हम आपको further भी details सारी आपको free consultations देंगे कि आपके लिए कौन सा program suitable है eligibility criteria के मतलग आपको सारा guide करेंगे ताकि आप apply करते हुए किसी किसम की आपको परिशानी ना हो तो फिर आप हमारे campus देंशीफ लाएं हमारा campus रफिकम रोड सेटलाइट ओन भावलपूर है यहाँ पे हमारा campus सुभा आर से रात आर बे तक 12 गैंटे ओपन होता है और अरहमदुलिला हम वाच्चर जी निवस्टी के outstanding services दे रहे हैं और हमारा campus 2002 से है तो maximum student अलहमदुलिला भावलपूर के जो हैं वो हमारा ही campus चूज़ करते हैं आप यहाँ पे आएंगे आपको guideline मिलेगी proper और आपका हम admission भी process कर देंगे otherwise जो दूसरे out of city student हैं जिस तरह के बहावलपूर के जो नेरे city हैं वहाँ से भी maximum student हमारे पास apply करते हैं अगर आप हमारी services लेना चाहें हम आपको proper guide करेंगे through whatsapp आगर आप campus में weekend पे चकर लगाएं या जिस तरह भी है क्योंकि इसकी study के लिए daily campus में आना ज़रूरी नहीं है लेकिन daily basis पे campus की आपको guideline की लाजमी ज़रूर परती है अच्छा इसमें एक जो confusion है जिस तरह के मैंने आपको study program का तो बता दिया वो यह होती है student को maximum कि अगर वो घर पे पढ़े तो आट campus रख लें इन चीजों को मैं पहले भी वैसे clear कर चुका हूँ कुछ वीडियो में मैं आपको यह बताना चाहरा हूँ कि इसमें आप please confuse ना हो virtual university का जो system है उसमें जब आप apply करते हैं online और अगर आप खुद से apply करें तो आप जिब city select करते हैं आप city बहावरपूर select करें तो आपको दो तरह के status नजर आएंगे study at home, study at campus तो काफी साथ student जो सोच रहे होते हैं कि हमने तो घरपिक बढ़ने है तो क्यों ना हम campus जो है वो at home select करें और at campus करेंगे तो पता नहीं वहाँ पर क्यों attendance system है या marks का system है तो मैं उन student को clear करना चाता हूँ कि ऐसी कोई बात नहीं होती at campus select करने का सिर्फ एक मकसद है कि campus से आपको facilitate किया जाए मैं ये कि देखें मैं आपको एक छोटी ची example देता हूँ कि अगर आप at home है आपको को problem face करने पड़ रही है आपको को guideline required है तो आपके पास option है कि आप virtual university के toll free number पे काल करें तो जहरी सी बात है head office में बहुत ज्यादा burden होता है तो maybe आपको easily आपको वहाँ से आपकी access ना हो सके हो जाती है लेकिन easily हो सकता है यही वज़ा है कि virtual university ने पूरे पकिसान में तकरीबन 240 से भी above campus आप virtual university के हैं और virtual university के end पे वो guideline दे रहे हैं और इसकी कोई अलग से fees नहीं होती कोई आपके यह नहीं होता कि कोई exam या पिर आपकी बाकी सारी कुछ इसमें chaining है सिर्फ यह कि आपको consultation मिलती रहती है आपको guideline मिलती रहती है तो please इन चीज़ों से confuse ना हो आप अपने लिए better decision करें और better decision आपके उसमें यही जाता है कि आप जब भी apply करें आप अपना status at campus रखें और कोई न कोई campus में यह नहीं कहाई रखें आप हमारा ही campus लाजबी चूज़ करें आपकी जो भी near rest है आपको लगता कि जहां से आप better facilitate हो सकते हैं आप वो वाला campus चूज़ करें ताकि campus आपके लिए कुछ ना कुछ डिस्मोंसिबल तो हो और अगर आपको WhatsApp पे या locally आपको बाग करनी पड़ती है mobile numbers पर बात करनी पड़ती है आपको campus किसी वज़ा से आना जाना पड़ता है कोई भी आपने discussion करनी है तो आपको easily वो चीज available हो सके तो campus इसलिए है ना तो इसमें कोई फीज का difference है ना इसमें कोई और difference है अच्छा यह है ना तो यह है कि इसमें आपने कोई attendance देनी है जो चीज़ मैं पहले भी आपको confirm कर चुका हूँ तो प्लीज इन चीज़ों को आप माइंड से निकाल दें और आपको जो ए कर रहा है हमारे सेंक्रों pass out student है और वो refer भी करते हैं अलामदुलिला हमारे 100% student हमारी से satisfied है आपने admission लेना है आप without any hesitations आप हमसे guideline लें हम आपको guide करेंगे परोग्रांद के हवाले से virtual university के education system के हवाले से जिस तरह कि आपको जो एक आम तासर पाया जाता है कि यह online study है और इसम सारी चीज़ें हैं लेकिन आपको बरहल guideline की जरूर परती है अगर आपको guideline proper in time मिलती रहे तो आपका बड़ा successful program complete हो जाता है तो इस सिसले में आप हमसे जब भी रापता करेंगे इंशाला हम आपको guide करेंगे admission के सिसले में मैं आपको program बता चुका हूँ इसके अराबा different और कि किसी भी program के वाले से आप हमारी consultation चाहेंगे most welcome हम आपको guide करेंगे आपके वक्का शुक्रिया thank you so much